जिए ऐसा जिए जो जीवन को महकाए, पंगु भी पर्वत पर चढ़कर, पंगु भी पर्वत पर चढ़कर जीत की गीत सुनाए। जिए ऐसा जिए, जिए ऐसा जिए जो जीवन को महकाए। पंगु भी पर्वत पर चढ़कर, पंगु भी पर्वत पर चढ़कर जीत के गीत सुनाए। जिए ऐसा जिए, जिए ऐसा जिए। जीवन कितना सुंदर है, सब बोलो। जीवन कितना सुंदर है, ये चलता फिरता मंदिर है। जीवन कितना सुंदर है, ये चलता फिरता मंदिर है। इसमें बसा हुआ भगवान, जीवन है प्रभु का वरदान। इसमें बसा हुआ भगवान, जीवन है प्रभु का वरदान। जीवन को हम धन्य करें, जीवन के हर पल का आनंद ले लो। देखो बीचों बीच में एक महानुभाव खड़े हैं, पीछे देखिए तो क्या कर रहे हैं वो, क्या कर रहे हैं, भक्ति का आनंद ले रहे हैं ना। इसको कहते हैं मस्ती किसी के बाप की नहीं होती, अपने आप की होती है, हैं? और कौन कितनी लेगा ये फैसला वो खुद ही कर रहा है। देखो क्या थिरक रहे हैं। जीवन कितना सुंदर है, अजी चलता फिरता मंदिर है। इसमें बसा हुआ भगवान, जीवन है प्रभु का वरदान। इसमें बसा हुआ भगवान, जीवन है प्रभु का वरदान। जीवन को हम धन्य करें, आनंद उत्सव वर्ण करें। जीवन को हम धन्य करें, आनंद उत्सव वर्ण करें। जीवन को हम इंद्रधनुष सा, जीवन को हम इंद्रधनुष सा सुंदर सरस बनाए। जिए ऐसा जिए, जिए ऐसा जिए जो जीवन को महकाए। पंगु भी पर्वत पर चढ़कर, पंगु भी पर्वत पर चढ़कर जीत के गीत सुनाए। जिए, हाथ खोल लो, भक्ति का आनंद ले लो तबीयत से।
जीवन में हम जोश भरें, सब बोलो, युवा लोग स्पेशल बोलो। जीवन में हम जोश भरें, अपने सपने पूर्ण करें, साथ मिले तो ले सबका, पर नहीं मिले तो गम किसका। साथ मिले तो ले सबका, और नहीं मिले तो गम किसका। अर्जुन में बेहद दम है, अर्जुन में बेहद दम है, पर एकलव्य भी कहाँ कम है। अर्जुन में बेहद दम है, पर एकलव्य भी कहाँ कम है। हम भी दिल में लक्ष्य बसा कर जीवन सफल बनाए। जिए ऐसा जिए, जिए। मैं तो बताऊं, ये चौकी पर बैठना हमारी मजबूरी है, बाकी जमीन पर बैठना बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि जो जमीन पर बैठता वो जमींदार होता है, और जो ये कुर्सी और चौकी पर बैठता वो चौकीदार कहलाया करता है। आनंद ले लो, तो कुर्सी वाले भी आनंद ले लो। मैं क्यों कुर्सी वालों पर नजर ज्यादा रखता हूं? क्योंकि ऊपर वाला जब भी किसी को ऊपर उठाता है ना, तो जमीन वाले नीचे रह जाते हैं। पहला नंबर आपसे दो फुट ऊपर कुर्सी वाले कहा जाता है। तो मैं चाहूंगा जो लोग पीछे बैठे ना कुर्सी पर, अपने आप को बूढ़ा मत समझो। कमर सीधी कर लो, हाथ खोल लो, जबान खोल लो और आनंद ले लो। पता नहीं ये दिन वापस कब लौट कर आएंगे चेन्नई में। जीवन में हम जोश भरें और अपने सपने पूर्ण करें, साथ मिले तो ले सबका, पर नहीं मिले तो गम किसका। अर्जुन में बेहद दम है, पर एकलव्य भी कहाँ कम है। हम भी दिल में लक्ष्य बसा कर जीवन सफल बनाए। जिए ऐसा जिए, जिए ऐसा जिए। संघर्षों से डरे नहीं हम, संघर्षों से, सब गालो अजी, संघर्षों से डरे नहीं हम, बिना मौत के मरे नहीं। संघर्षों से डरे नहीं हम, बिना मौत के मरे नहीं। खुद को बूढ़ा क्यों समझे, खुद को अपाहिज क्यों समझे, खुद को बूढ़ा क्यों समझे, खुद को अपाहिज क्यों समझे। जिसने भी संघर्ष किया उसको अपना लक्ष्य मिला। चंद्र स्वयं पुरुषार्थ जगा कर, चंद्र स्वयं पुरुषार्थ जगा कर सोया भाग्य जगाए। जिए ऐसा जिए, जिए ऐसा जिए जो जीवन में महकाए। पंगु भी पर्वत पर चढ़कर, पंगु भी पर्वत पर चढ़कर, पंगु भी, सब बोलो संगीत में, पंगु भी, पंगु समझते हैं किसे कहते हैं? लूले लंगड़े पांगड़े को क्या कहते हैं? पंगु। जिए ऐसा जिए, लटक के जिंदगी मत जियो। याद रखना, बोरी जब तक खाली होती है ना तब तक लेट सकती है, लटक सकती है, पर अपने बलबूते खड़ी नहीं हो सकती। बोरियां तो हम सब हैं, हम कुछ करने नहीं आए हैं, बस बोरियों को अपने बलबूते पर खड़ा करने आए हैं। और मैं आपको बता दूं, संघर्षों से डरे नहीं, बिना मौत के मरे नहीं। खुद को बूढ़ा क्यों समझें, खुद को अपाहिज क्यों समझें। जिसने भी संघर्ष किया उसको अपना लक्ष्य मिला। चंद्र स्वयं पुरुषार्थ जगाकर सोया भाग्य जगाएं। जिए ऐसा जिए, कैसे? पंगु भी पर्वत पर, कैसे? ऐसे लटक के थोड़ी जाएगा। पंगु भी हाथ ऊपर करके, पंगु भी पर्वत पर चढ़कर जीत के गीत सुनाए। जिए ऐसा जिए। हम सबसे पहले चेन्नई महानगर को अपनी मातृभूमि का सम्मान देते हुए, क्योंकि आज से ठीक तीस साल पहले हमने इसी महानगर में अपने दो गरिमापूर्ण चातुर्मास किए थे। और सच्चाई तो यह है, चेन्नई इस बात का हमेशा गौरव करता रहे। आज अगर ललित प्रभ या चंद्रप्रभ महाराज का पूरे देश और विश्व में अच्छे विचारों और जीवन दर्शन के लिए नाम चलता है, तो मैं आपको बता दूं, उसका श्री गणेश इसी चेन्नई से हुआ था। यही वो चेन्नई नगर है जिसने पूरे देश भर में हमारी आबो हवा को फैला दिया था। और हम मानते हैं हमारे लिए चेन्नई मातृभूमि तो नहीं है। क्या नहीं है? मातृभूमि तो नहीं है, पर यहां की माटी को माथे पे लगाकर गौरव के साथ कहेंगे हमारे लिए मातृभूमि से कम भी नहीं है। कैसे कहूं कि अगर हम चेन्नई नहीं आते और केवल बेंगलोर अपना चातुर्मास करके सीधे वापस राजस्थान चले जाते तो शायद आपको तो उतना बुरा नहीं लगता, पर हमें बड़ा बुरा लगता, लगता कि ऊपर वाला हमें माफ नहीं करेगा। लग रहा है बेंगलोर चातुर्मास तो एक बहाना था, बेंगलोर चातुर्मास तो एक बहाना था, ऊपर वाले को अंततः हमें चेन्नई में ही लाना था।
आप सब लोगों के लिए मंगल प्रेम दुआएं और शुभकामनाएं। और आज से अब तक आप लोगों को टीवी में रोज प्रवचन, यूट्यूब में रोज प्रवचन देखने और सुनने का अवसर मिलता रहा, पर ये 21 दिन आप लोगों के लिए रामबाण दवा का वो काम करेंगे। आपको लगेगा जैसे रात को मोबाइल चार्जिंग में लगाओ और सुबह चार्ज हुआ मिलता है ना। हमारी कितनी बुरी आदत पड़ गई है, हम सुबह उठकर सीधा देखते हैं मोबाइल चार्ज हुआ कि नहीं। मेरे भाई, सुबह उठकर ये मत देखो कि मोबाइल चार्ज हुआ कि नहीं, पहले ये देख लो मेरी जिंदगी चार्ज हुई या नहीं, क्योंकि मोबाइल के चार्ज करने से जिंदगी नहीं चला करती। कितना गजब होता है, आदमी का मोबाइल तो चार्ज होता है और जिंदगी डिस्चार्ज होती है। रात को 2 बजे आदमी की नींद खुली हुई थी और पत्नी गहरी नींद में थी। दोनों एक ही रूम में सोए थे, जैसे कि आप लोग सोते होंगे। तो दोनों एक ही रूम में सोए थे, पत्नी तो गहरी नींद में थी और आदमी विचारों में खोया था। अचानक उसने देखा उसकी पत्नी के मोबाइल में ट्रिंग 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 की आवाज आई। उसने सोचा, यार ये रात को 2 बजे मेरी बीबी के मोबाइल में ये ट्रिंग ट्रिंग की आवाज कहां से आई। उसने मोबाइल उठाया और देखा तो उसमें लिखा हुआ था ब्यूटीफुल। क्या लिखा था? क्या लिखा था बोलो तो? ब्यूटीफुल। और जैसे ही उसने पढ़ा ब्यूटीफुल, बड़ा गुस्सा आया, मतलब मेरी बीबी का ये क्या रिश्ता हो रहा है किसी के साथ, रात को 2-2 बजे और मेरे मोबाइल पर उसके मोबाइल पर कोई मैसेज भेज रहा है ब्यूटीफुल। उसने नींद में सोई हुई पत्नी को हिलाया, उठाया, कहा खड़ी हो खड़ी हो, क्या क्या? तो उसने कहा क्या हुआ, अरे क्या हो रहा है, ये क्या तू पाप कर रही है, तेरे मोबाइल में रात को 2-2 बजे कोई ब्यूटीफुल लिख के भेज रहा है। पत्नी हड़बड़ में बैठी हुई, हाँ सिर के बाल ठीक किए, ये कौन सी राफड़ लीला आई, ये कहां से माथा फोड़ी आई, ये कहां से छाती कूटा आया। उसने सीधा मोबाइल उठाया और उठाकर अपने पति को झिंझोड़ते हुए कहा, कितनी बार कहती हूं कोई चीज बराबर पढ़ा करो, अरे इसमें ब्यूटीफुल नहीं, इसमें लिखा हुआ है बैटरी फुल। लोग बैटरी तो अपनी फुल रखते हैं, हम जो यहां आए हैं आपकी जीवन की बैटरी को चार्ज करने आए हैं। क्या करने आए हैं आपकी? देखो भाई, ऊपर वाला जब भी हमें नीचे भेजता है ना, हम सब लोगों को 3 पेज की एक डायरी देके भेजता है। कितने पेज की? कितने पेज की? केवल 3 पेज की। हाँ, अभी 1 जनवरी आएगी तब तो हम सब लोग 365 दिन की डायरी लेंगे, लेकिन ऊपर वाला मुझे भी, Chandraprabhji महाराज को भी, साध्वी जी महाराज को भी, और यहाँ जितने लोग बैठे हैं जमीन और कुर्सी वालों को भी, सबको ऊपर वाला कितनी पेज की डायरी? कितने पेज की डायरी? सिर्फ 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 3 पेज की। और खास बात बता रहा हूं, 3 पेज की डायरी का पहला पन्ना भी वो लिख के देता है तीन पेज की डायरी का पहला पन्ना भी ऊपर वाला लिखता है और तीन पेज की डायरी का अंतिम पन्ना भी ऊपर वाला लिखता है। हमारे लिए केवल एक बीच का खाली पन्ना रहता है जिसमें हमें रंग भरने होते हैं। मैंने कहा केवल तीन पेज की डायरी, तो डायरी का पहला पन्ना है जिसका नाम है जन्म। और अगर डायरी का पहला पन्ना जन्म है तो सोचो डायरी का अंतिम पन्ना क्या होगा? सब बस। अगर आप इतना जानते हैं तो फिर हम फालतू ही आए चेन्नई प्रवचन की जरूरत ही नहीं है। मुझे लगता है रोज टीवीओ में प्रवचन सुन सुन के आप भी मास्टरमाइंड हो गए हो ना। हम्म। तो डायरी का पहला पन्ना है जन्म और डायरी का अंतिम पन्ना है मरण। ये दोनों हम लिखते हैं या कोई और लिखता है? कब जन्मेंगे, कहाँ जन्मेंगे, अमीर के घर में, गरीब के घर में, अंबानी के घर में, राजाशाह के घर में, आ, कच्ची बस्ती में कहाँ पैदा होंगे हमारे हाथ में नहीं है। और कहाँ मरेंगे पता है? पता है? कल सुबह किसकी गाड़ी रवाना होगी पता है? नहीं ना। पर एक डायरी का पन्ना भगवान हमारे हाथ देता है। और ये जो 21 दिन की प्रवचन माला है, ये डायरी के पहले पन्ने को लिखने के लिए नहीं, ये डायरी के अंतिम पन्ने को लिखने के लिए नहीं, ये 21 दिन की प्रवचन माला डायरी के बीच के पन्ने को भरने और रंगीन बनाने के लिए है। और वो बीच का पन्ना जिसका नाम है जीवन। क्या नाम है? जीवन, हमारी जिंदगी जिसे हम थोड़ी सी सुनहरी बना लें। हर आदमी का एक सपना होता है। आज अपन बातें करेंगे जीवन को कैसे स्वर्ग बनाएँ। दिमाग में स्वर्ग तो पलता है। हम जहां जाते हैं ना, हमें लोग पूछते हैं साहब आपके प्रवचन में लड्डू नहीं बढ़ते, पेड़े नहीं बढ़ते, सिक्के नहीं होते, गौतम प्रसादियां नहीं होती, संघ पूजा नहीं होती, कभी नहीं कहीं नहीं होती, फिर ये हजारों लोग उमड़ के कैसे आ जाते हैं? हम कहते हैं भाई हम में और बाकी के संतों में थोड़ा सा फर्क है। जीवन तो वैसा जो जीते हैं वैसा ही हम जीते हैं, फर्क केवल इतना सा है, वो इंसान को धर्म के नाम पर वो रास्ता दिखाते हैं जिससे आदमी अगले जन्म को स्वर्ग बनाता है। हम इंसान को धर्म के नाम पर वो रास्ता दिखाते हैं जिससे आदमी आज के जीवन को स्वर्ग बनाता है। हमने अपनी जिंदगी में 500 मंदिरों की प्रतिष्ठा नहीं कराई। हमें ये तो सौभाग्य नहीं है कि हम जिंदगी में सैकड़ों मंदिर बनाते, पर हमें ये सौभाग्य है हमने लाखों घरों को मंदिर जरूर बना दिया। घर घर को वातावरण को मंदिर जैसा बना दिया, घर घर में प्रेम और मिठास घोल दिया, घर घर में जहां भाई भाई की बोलचाल बंद थी उन्हें गले लगा दिया, और जो बच्चे मां बाप से जुदा हो गए थे उन्हें वापस मां बाप की सेवा में जोड़ दिया। मंदिर कॉलोनियों में कम बनाए, मंदिर समाजों के कम बनाए। हमने एक नए मंदिर बनाने का अभियान चलाया था और वो है घर घर को मंदिर बनाओ। घर में मंदिर बाद में बनाएंगे, अपने घर को ही मंदिर पहले बनाएंगे। हम में से लोग नाकोड़ा तीर्थ जाते हैं ना, आप कौन कौन गए हैं नाकोड़ा तीर्थ? हाथ खड़ा करो। या सब लोग गए हैं। और अगर आप लोग नाकोड़ा तीर्थ गए हैं तो बताओ यहां से ट्रेन में जाने में कितने घंटे लगते हैं? 100 घंटा। मुझे जरा एक बात बताओ, हमने आने जाने में 100 घंटे लगाए, मंदिर में कितनी देर बैठते हैं हम?
बोलो, अब सोचो, अब सोचो, अब सोचो, कितनी देर बैठते हैं? और वो भी आप कहेंगे ना आधा घंटा, अरे वो भी अगर पता लगे बाहर में नाश्ता तैयार है, जल्दी चल जल्दी चल, मिर्ची बड़ा ठंडा हो जाए, फटाफट चल। आदमी मंदिर जाता है तो दस मिनट ठहरता है, आदमी थानक में जाता है तो आधे घंटा ठहरता है, चौबीस घंटा आदमी कहाँ रहता है? घर में। और हम जो बातें करेंगे अब इक्कीस दिन तक, वो घर में ही तीर्थ और मंदिर बनाने की बात होगी। धर्म की शुरुआत केवल उस मंदिर से मत कीजिए जहां आप दस मिनट रहते हैं। धर्म की शुरुआत केवल उस स्थानक से मत कीजिए जहां आप आधे घंटे रहते हैं। धर्म की शुरुआत उस घर से कीजिए जहां पर आप चौबीस घंटे रहते हैं। अच्छा, आपने देखा होगा हम में से कोई भी ऊपर जाएगा तो उसकी एक तस्वीर बनेगी, पता है ना? और तस्वीर में फोटो के नीचे क्या लिखा जाएगा? हम्म, प्रभु जी आपका नाम क्या है? ये गौतम किरण के मालिक है ना, यहाँ के मालिक है ना? हाँ, आज इन्होंने कहा मैं गिफ्ट दे रहा हूं, तकदीर खुल जाओगी। तो अगर आप गौतम किरण के मालिक है पर ऊपर जाएंगे कि नहीं? जरूर जाएंगे, याद है ना? और जाएंगे तो आपके फोटो के नीचे क्या आएगा? स्वर्गीय। खास बात देखो, इस दुनिया में कोई भी ऊपर जाता है ना, हर के नाम के नीचे स्वर्गीय लालचंद जी, स्वर्गीय कांचन जी, स्वर्गीय मोहन चंद जी, स्वर्गीय ललित कुमार जी, स्वर्गीय शंभूलाल जी, सबके नाम के पीछे स्वर्गीय लिखा जाता है। पर क्या फोटो के नीचे स्वर्गीय लिखने से कोई आदमी स्वर्ग में? Yes no, yes no. Photo के नीचे स्वर्गीय लिखने से कोई आदमी स्वर्ग में जाएगा? अच्छा, पता है घरों में जाते हैं ना, माताओं के फोटो लगे रहते हैं, स्वर्गीय लालू भाई, स्वर्गीय कालू भाई, स्वर्गीय चालू भाई, ऐसे ऐसे नाम अलग लिखे रहते हैं। और पता है वो जो बहू होती है ना, वो बार बार अपने सासू माँ के फोटो को देखती है, नाम को देखती है और देखकर सोचती है, हम्म मम्मी जी गए तो नरक में है, दिन भर टी टी करता। बहुएं एक्सरे करती है सासू माँ का। अगर आपकी मम्मी जी स्वर्ग में गई कि नरक में गई ये पता करना हो तो किसी संत के पास मत जाना, अपनी पत्नी से पूछना, बता तेरी सास नरक में गई कि स्वर्ग में। अगर वो कह दे स्वर्ग में तो समझ लो गई स्वर्ग। मैं एक जगह प्रवचन दे रहा था तो मैंने यूं ही कहा, मैंने कि आप में कौन कौन लोग हैं जो स्वर्ग में जाना चाहते हैं? फटाफट सबने हाथ खड़े कर दिए, सारी महिलाओं ने हाथ खड़ा कर दिया। एक आगे आगे बहन जी बैठी, वो यूं की यूं ही बैठी थी। मैंने कहा बहन जी क्या बात है, सबने हाथ खड़ा किया, आपने हाथ खड़ा नहीं किया, आपको स्वर्ग नहीं जाना है? हैं बाप जी, मेरी सासू माँ ने हाथ खड़ा कर दिया, फिर मुझे कहाँ जरूरत है? मैंने कहा यार सासू माँ ने कर दिया, इसमें मतलब इसमें भाई तेरा क्या होगा, मेरी सासू माँ स्वर्ग में जाएगी। बाप जी वो स्वर्ग में जाएगी तो पीछे घर अपने आप ही स्वर्ग बन जाएगा। अब इसका क्या इलाज करें लोगों का? पर एक बात हमेशा याद रखना, फोटो के नीचे स्वर्गीय लिखने से कोई आदमी स्वर्ग में जाता नहीं है। आओ हम मरने के बाद कोई स्वर्ग के इंतजार ही नहीं करेंगे, हम जीते जी अपनी जिंदगी को बोलो बोलो मुस्कुराकर बोलो, जीते जी अपनी जिंदगी को स्वर्ग बनाएंगे। हम लोग अभी बेंगलोर में थे, बड़ी प्रवचन माला थी, इससे भी पांच गुना बड़ा पंडाल था, हजारों लोग रोज आते थे। जब प्रवचन माला पूरी हुई तो एक दिन पांच सात लोग बैठे थे। एक ने कहा बाप जी, मैंने कहा बोलो भाई। अरे बाप जी आपके प्रवचन सुनकर मेरी life सुधर गई। दूसरे ने कहा मेरी भी life सुधर गई। तीसरे ने कहा मेरी भी life सुधर गई। चौथे ने कहा मेरी भी life सुधर गई। पांचवें ने कहा बाप जी मेरी भी life सुधर गई। छठे ने कहा इन सबको मारो गोली, मेरी तो वाइफ सुधर गई। ये जो इक्कीस दिन होंगे ना, आपकी life को भी सुधारेंगे। और आओ जीवन को स्वर्ग बनाते हैं। घरों में जाता हूं, पहला प्रश्न, बाप जी हमारे घर का आड़ा देख लीजिए। क्या देख लीजिए? आड़ा, इसकी दिशा सही है या नहीं। और दूसरा काम, हमारे सारे कमरों में पगड़िया कर दीजिए। क्या कर दो? इस कमरे में भी पगड़िया, उस कमरे में पगड़िया, उस कमरे में पगड़िया, सारे कमरों में पगड़िया कर दीजिए। और कोई ज्यादा अमीर हो, उसके पांच मंजिल का मकान हो, तो पगड़िया करते करते तीन दिन का खाया पिया तो मेरा हजम ही हो जाता है। इधर भी पगड़िया, उधर भी पगड़िया। अच्छा, सबसे पहले जाते हैं छोटी वाली बहू के रूम में, टनाटन एसी लगा हुआ है, टनाटन वो एलसीडी लगी हुई है, और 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 मोटा मोटा एक एक फीट का गद्दा। आजकल लोगों के बहुरानियों के बेडरूम बड़े ऐसे चकाचक होने लग गए हैं। छोटी वाली बहू का भी बेडरूम चकाचक, मंजली के रूम में भी एसी लगा है, बड़ी वाली के भी एसी लगा है। फिर अंत में नंबर आता है दादी सा का, और वो दादी सा के रूम में ले जाकर कहते हैं बाप जी दादी सा ने मंगलिक सुना दो। कहीं क्या बाप जी मोरे दादी सा ने मंगलिक सुना दो। अब दादी सा के रूम में जाता हूँ, बड़ी वाली बहू के रूम में एसी, मंजली के रूम में एसी, छोटी के रूम में एसी, दादी सा के रूम में वो घुर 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 घुर। कोई हाले कोई हाले कोई पंखो नहीं, सन सैतालीस रो पंखो है। देश आजाद हुयो बीट में वो पंखो लाग गयो छत माथे और हमार तक चाल रहे गुरु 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 गुरु। और फिर मुझे घर की बहनें कहती है बाप जी मोरे दादी सा ने नींद नहीं आवे। कहीं कहवे बाप जी मोरे दादी सा ने नींद नहीं आवे। जिन जिन के दादी सा को नींद नहीं आता है, मैं उपाय बता रहा हूं, आज ही लागू कर देना। और उपाय इतना सा है, आपको लगता है ना आपके दादी सा को नींद नहीं आती, तो जिस रूम में आप सोते हैं वहां पर तो आज दादी सा को सुलाना, और जिस रूम में दादी सा सोती है ना, एक ही रात में पता लग जाएगा किसको नींद आती है और किसकी नींद जाती है। अपनी बात की शुरुआत मैं एक घटना से कर रहा हूं और उसके बाद आज पांच मंत्र आप लोगों को हम पहले दिन जब हम आए हैं चेन्नई में, बहुत प्यारा धार्मिक शहर, मैं समझता हूं देश भर में जितने भी बड़े बड़े मंदिर बने हैं, जितने भी बड़े बड़े तीर्थ बने हैं, जितने भी बड़े बड़े धर्म के काम हुए हैं, उन सब के निर्माण में देश में अगर सबसे बड़ा किसी का हाथ रहा है तो यह हमारा चेन्नई नगर है, जिसने पूरे देश को आज तो बड़े बड़े और शहर पैदा हो गए, बेंगलुरु जैसे शहर पैदा हो गए जो देश भर में अनुदान दे रहे हैं, पर सबसे पहले पूरे देश भर में एक चेन्नई ऐसा महानगर था जिसने पता नहीं देश भर में कहां कहां jain धर्म के कौन कौन सी चीजों का निर्माण किया है। और जब हम आपके बीच में आए हैं, हम न तो यहाँ प्रवचन देने आए हैं, न कोई चातुर्मास करने आए हैं, न कोई यहाँ पर जाहो जलाली करने आए हैं। हम तो केवल ऐसा लगता है चेन्नई हमारा अपना ही परिवार की तरह है, मातृभूमि की तरह है, तो आप सब लोगों को केवल शुक्राना अदा करने आए हैं। और जब हम आज बात समझ रहे हैं जीवन को स्वर्ग बनाने की, तो मैं अपनी बात की शुरुआत एक कहानी से कर रहा हूं और उसके बाद पांच मंत्र दूंगा जिंदगी को स्वर्ग बनाने के। कहानी इतनी सी है। कहते हैं एक बार अंकों में झगड़ा हो गया। किसमें हुआ? अंक समझते ना, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, इनमें झगड़ा हो गया। हुआ क्या होगा, इन्होंने आदमी का जूठा पानी पी लिया होगा। अब आदमी तो लड़े बगैर रहते नहीं है, और आदमी का जूठा पानी पिया तो ये भी लड़ने शुरू हो गए। लड़ाई शुरू हुई और सबको आया गुस्सा। इतना जोर का गुस्सा आया, इतना जोर का गुस्सा आया कि नौ ने एक घूंसा उठाया और आठ के मुंह पर मार दिया। अब सोचो, नौ ने आठ को मारा तो आठ ने क्या किया होगा? बुद्धिमान तो है, है? आठ ने सात को टिकाया, नौ ने आठ को मारा एक घूंसा जोर से, तो आठ ने सात को मारा और सात ने छह को मारा और छह ने और पांच ने। गुस्से का नियम होता है जब भी आता है खुद भी नीचे जाता है और आदमी को भी नीचे लेकर जाता है। गुस्से का नियम होता है जब भी आता है खुद भी नीचे ही जाता है। आपको पता है अभी एसपी को अगर गुस्सा आएगा वो सीएम पे निकलेगा कि थानेदार पर? बताओ तो, बुद्धि लगाओ, सीएम पे निकलेगा, किस पे निकलेगा? थानेदार पर। तो ऐसे ही नौ ने, मतलब गुस्से का नियम होता है जब भी आता है ना नीचे वाले पे आता है, जब भी आता है नीचे वाले पे आता है। एक बार क्या हुआ, फड़ौदी की बात है, नाम सुना है फड़ौदी? फड़ौदी नाम जानते हो ना, बाकी लोग जानते तो हैं फड़ौदी नाम। तो फड़ौदी में एक बार कहीं एक मकान बन रहे थे, मकान बन रहे थे ना, एक दादूजी नीचे से जा रहे था, कोई साठ पैंसठ साल होवेला, ऊपर मकान नया बन रहा था, बना हुआ था, लगभग पूरा बन रहा था, और नीचे से दादो साहब पचपन साठ साल के पैंसठ साल के जा रहे थे। इतने में मकान से एक बड़ा पत्थर आके नीचे गिरा। ऊपर रखा हुआ था मुंडेर पर, बराबर फिट नहीं हुआ था, जोधपुर स्टोन आया हुआ था, और ऊपर से नीचे आके बिल्कुल उनके ऐसे, मतलब ऐसे बिल्कुल ऐसे कंधे से लग के नीचे आके गिरा। उनको आया बड़ा गुस्सा कि पता नहीं मकान ना मालिक कौन है, अपने आपने समझे कहीं है, जाऊं रो माथो फोड़ दूं, और एक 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 इंच रो फर्क रह जान तो मारो कंधो टूट जान तो मारो माथो फूट जान तो मारी मौत हो जानती, जाकर क्यों माथो फोड़ दे। उठायो भाठो और पत्थर और घुसिया मायने घर में, कुण रे मकान रो मालिक, कुण रे मकान रो मालिक, कुण रे मकान रो मालिक। एक तल्लो चढ़िया, दूसरो तल्लो चढ़िया, कोई दिखियो को नहीं। तीसरो तल्लो चढ़िया, मन में गुस्सा बढ़ो तो जार मेरा माथो फोड़ू ये बाटे सू। और कुणेरे मकान मालिक यूं हाका करता वो ऊपर चढ़िया। तीसरे तले चढ़िया जन देखियो एक 120 किलो रो पहलवान यूं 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 डंड मुदकर कस रहता। उसने कहा बोल क्या है? वो घबराया। उसने कहा नहीं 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 नहीं, बस आपका पत्थर नीचे गिर गया था, सोचा आपको वापस देता हुआ जाऊं। तो गुस्से का नियम है, नीचे वाले पर आएगा और जैसे सामने ऊपर वाला आ गया तो टाए टाए। तो नौ ने किसको गुस्सा मारा? आठ को। आठ ने सात को, सात ने छह को, छह ने पांच ने चार ने तीन ने दो ने एक के पास अब मौका था अंतिम, और वो था केवल बचा था जीरो। जीरो ने जैसे सबकी हालत देखी और उसने कहा भैया जो बेवकूफी इन्होंने की थी लड़ने लड़ाने की, जो बेवकूफी इन्होंने की है गुस्सा करने की, जो बेवकूफी इन्होंने की है हाका हुक्का करने की, जो बेवकूफी इन्होंने की है हाथापाई करने की, भैया बुद्धि लगाना, तुम ये हाथ मत उठाना, तुम मेरे पास आओ। एक ने कहा मतलब अरे मेरे पास तो आओ, उसने कहा मतलब अरे मेरे पास तो आओ। जीरो ने एक को अपने पास बुलाया और बुलाकर कहा चल अपन आई लव यू करते हैं, और आई लव यू ये करते हैं, तू मेरे गले में हाथ डाल, मैं तेरे गले में हाथ डालूं। जीरो ने एक के गले में हाथ डाला, एक ने जीरो के गले में हाथ डाला, नौ नौ रह गया, आठ आठ रह गया, सात सात रह गया, छह छह रह गया, पांच पांच रह गया, चार चार रह गया, दो दो रह गया। आगे एक और जीरो मिलके, दोबारा बोलोगे एक और जीरो मिलके, बस। अगर हमसे जीवन की पहली प्रेरणा लेनी है तो वो लीजिए प्रेम की प्रेरणा। लड़ लड़ कर इंसान ने कभी किसी ने कुछ पाया नहीं है। चाहे हम परिवार के नाम पर लड़ें, संपत्ति के नाम पर लड़ें, संप्रदायों के नाम पर लड़ें, गच्छों के नाम पर लड़ें, मंदिर और मुपत्तियों के नाम पर लड़ें, हम जब जब लड़ते हैं हम अपना नुकसान करते हैं, पर हम जब जब एक दूसरे के गले में हाथ डालते हैं, आज अगर हम जहां जाते हैं हमारे प्रवचनों में 36 कौम के लोग आते हैं। क्योंकि इसलिए आते हैं क्योंकि हम सबके गले में हाथ डालते हैं, सबसे प्रेम करते हैं, और हमें लगता है हमारे तो दो आंख हैं, एक में मंदिर है, एक में थानक है, हमें इन दोनों में कोई फर्क ही कभी नजर नहीं आता। पहला काम शुरुआत कीजिए प्रेम से। और अगर कोई व्यक्ति अपनी जिंदगी को स्वर्ग भरी बनाना चाहता है, जिंदगी में मिठास घोलना चाहता है, मैं उस व्यक्ति के लिए पहला मंत्र, चलिए अब पांच मंत्र दे रहा हूं आप लोगों की जिंदगी में जोड़ने के लिए, जीवन का हिस्सा बनाने के लिए। और पहला मंत्र आप लोगों को दे रहा हूं वो है, अगर आप चाहते हैं आप अपनी जिंदगी को बहुत प्रेम से, बहुत मिठास से, बहुत आनंद से, बहुत शांति से जी लें, बहुत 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 मस्ती से जी लें, तो आप लोगों को जीवन का पहला मंत्र दूंगा। और वो मंत्र मान लीजिए, जो प्राप्त है वो पर्याप्त है। क्या है बोल लो तो?
एक बार और बोलो, जो प्राप्त है वो। और अगर आप इस एक मंत्र को जीवन का हिस्सा बनाते हैं, जो है प्राप्त वही है पर्याप्त। पहली बात मानकर चलिए, भगवान ने जो आपको दिया है आपकी किस्मत से आपको क्या लगता है, कम की ज्यादा? कम की ज्यादा? एक बार अपनी आत्मा पे हाथ रख के सोचो, तीस साल पहले आप जहां खड़े थे आज उससे आगे हैं कि पीछे हैं? सोचो। इसका मतलब भगवान ने आपको भाग्य से ज्यादा दिया है। पहला मंत्र जीवन का अपना लो, जो प्राप्त है वो। इसलिए माथा फोड़ी नहीं, छाती कूटा नहीं। पुरुष लोग बाहर जाते हैं तो भागा दौड़ी करते हैं, घर में महिलाएं माथा फोड़ी करती है। पहला मंत्र जीवन का बना लो, जो प्राप्त है वो। हमने जो चाहा वो हमें मिला, ये हमारी नसीब है। बोलो तो सब, हमने जो चाहा वो हमें मिला, ये हमारी नसीब है। हमने जो चाहा वो हमें नहीं मिला, ये बदनसीब है। पर जो हमें मिला हमने उसी को चाह लिया, समझो हम खुश नसीब हैं। क्या है? खुश नसीब है। नसीब हमारे हाथ में नहीं है, पर हर नसीब में हम खुश रह सकें, ये खुश नसीब तो हम आज भी बन सकते हैं, हर हालत में बन सकते हैं। जीवन में पहला मंत्र बना लो, जो प्राप्त है वो। बोल लो, जो प्राप्त है वो। भगवान ने जो दिया खूब दिया, भगवान ने जो दिया छप्पर फाड़ के दिया, किस्मत से ज्यादा दिया। कभी अगर कोई माथा फोड़ी आ जाए ना, कभी अगर कोई छाती कुटा आ जाए, कभी कोई सिरपच्ची आ जाए, कभी कोई टेंशन आ जाए, तो अपने आप को प्रभावित मत करना। जीते जी स्वर्ग का आनंद लेने के लिए, जीते जी जीवन को खुशियों से भरने के लिए, जीते जी जीवन को मस्ती से जीने के लिए पहला मंत्र है, जो प्राप्त है वो पर्याप्त है। जब जब किसी छह मंजिले कोठी पर नजर जाए और जब जब अपने खुद के एक मंजिले छोटे से मकान पर नजर जाए, तब तब उसको देखकर खुद को बोलना, रे जीव जो प्राप्त है वो पर्याप्त है। इसी का अगर हम आनंद लेंगे जो भगवान ने हमें दिया है, तो आप समझो हम बहुत सुखी आदमी बन जाएंगे, क्योंकि जब जब हम कोठी को देखेंगे हमारी गर्दन भी दुखेगी और दिल भी दुखेगा। पर जब जब कुटिया को देखेंगे गर्दन भी नहीं दुखेगी और दिल भी नहीं दुखेगा। तो जीवन के लिए पहला मंत्र जोड़ लो, जो प्राप्त है, सब बोल लो, जो प्राप्त है, जो प्राप्त है। भगवान ने जो दिया है कौन सा अभी नसीब से कम दिया है, हैं? भगवान ने जो दिया है अभी कौन सा नसीब से कम दिया है। जो मिला जैसा मिला, हमारी किस्मत से हमें ज्यादा मिला, तो हर हालत में अपने आप पर भरोसा कीजिए, भगवान आपके साथ है, ईश्वर आपके साथ है, और उसने आपको जो दिया है ना, आपकी नसीब से आपको ज्यादा दिया है।
देखो, जीवन में उठा पटक तो होती है, सुख दुख भी आते हैं, पर एक बात हमेशा याद रखो, अपना आराम अपने में मस्त रहे, हर हालत में जीवन में मन की शांति और प्रेम को जरूर जी लो। मैं आपको एक घटना बताऊं, जीवन की मस्ती और स्वर्ग क्या होता है। अभी हम पूना में थे एक साल पहले, हमारा चातुर्मास था, तो Chandraprabhji महाराज और शांतिप्रिय जी महाराज पीछे आ रहे थे। मैं थोड़ा सा गति में तेज चलता हूं तो मैं शायद थोड़ा आगे पहुंच गया हूंगा। तो मैं इन दोनों संत जनों की इंतजारी कर रहा था। इतने में मैंने देखा फुटपाथ पर एक भिखारी सोया हुआ था, बड़ी मस्ती से सोया हुआ था। इतनी गहरी नींद दोपहर में, हल्की हल्की धूप भी आ रही थी पर बड़ी गहरी नींद थी। मैं आपको बता दूं, जो लोग एसी रूम में और बड़े बड़े गद्दों पर सोते हैं ना, मैं आपको बता दूं फुटपाथ पर उससे भी अच्छी नींद आती है। आप लोग कभी सोए नहीं हैं, पर जो सोते हैं उनको पूछना, वो इतनी मस्ती से सोते हैं, सो जाते हैं फुटपाथ पर अखबार बिछाकर। मजदूर कभी नींद की गोली खाया नहीं करते, मस्ती से सो जाते हैं। मैंने देखा वो दोपहर में खुर्राटे भरा था, हम्म, मैं कहा, नींद बड़ी गहरी आई है। और मैंने देखा नींद आई वो तो ठीक है, उसके सामने कटोरा पड़ा था और वो कटोरा उल्टा पड़ा था। आप सोच सकते हैं भिखारी के पास किस चीज का कटोरा होगा, किस चीज का? भीख मांगने का। तो उसने उल्टा कर रखा था। मैं खड़े खड़े सोचने लगा, मैंने कहा भिखारी जब भी होता है कटोरा सीधा रखता है, इसने उल्टा क्यों रख रखा है? अब वो नींद में सोया, पूछूं तो कैसे पूछूं? संयोग की बात, हम रवाना हों उससे पहले उसकी नींद खुल गई। तो मैंने उसको पूछा, भैया, उसने कहा बाबा राम राम। मैं कहूँ तो ठीक है भैया, एक बात बताओ, आपने कटोरा उल्टा क्यों रख रखा है? लोग सिक्का वगैरह कैसे डालेंगे, कटोरा सीधा रखो। उसने कहा महाराज, अरे लोग बड़े गजब के होते हैं, नींद आराम कर देते हैं। अरे सो तो, तो मस्ती से सो ना, लोग सिक्का डालते हैं नींद आराम कर देते हैं, मैं तो उल्टा करके सोता हूँ। लोग सिक्का डाल डाल के नींद आराम करते हैं। अरे मुझे लगा इससे बड़ा अमीर आदमी दुनिया में क्या होगा और इससे मस्ती वाली नींद लेने वाला क्या होगा। अरे अरबपति आदमी भी रात को सोता है ना तो अपना कटोरा सीधा रख के सोता है, और रात को दो बजे नींद खुले तब भी दिमाग में ऊहा पोहा चलता रहता है, वो नहीं आया और उन्होंने नहीं आया, वो नहीं गए और वो नहीं हुई, कटोरा सीधा रहता है। सीखना है तो सीखो उस भिखारी से। एक का सिक्का डाल के रोज नींद हराम कर देते हैं। मैंने आपको यही कहा, पहला जीवन का नियम बना लो, जीवन को हर हर हाल में प्रसन्नता से जीने का मंत्र है, और वो है जो प्राप्त है वो, जो प्राप्त है वो, एक बार और बोलो, जो प्राप्त है वो। समझ लो, कोई ऐसा भी है जिसकी पत्नी थोड़ी सी गुस्सैल है, तो बुरा मत मानिए, ठीक है, है तो है, पत्नी तो है। दुनिया में कई लोग हैं जिनके अभी तक बेचारे कंवारे घूम रहे हैं, बापजी मारो ब्याह में तो न्याल हो जाऊं।
हम लोग Sambodhidham में जोधपुर में थे, तो माताजी महाराज के रूम के बाहर हम बैठे थे और एक नई नई शादी करके लड़का लड़की आए, आकर बैठे। और लड़का परिचित परिवार का था, लड़की नई शादी करके आई थी। तो लड़का जो था वो मंदिर मार्गीय परंपरा का था और लड़की जो आई थी वो मुंहपत्ती वाले परिवार से, मतलब स्थानकवासी परिवार से उसकी शादी होके आई। हमने दोनों का अभिवादन किया। लड़का थोड़ा मतलब गोरा था, बड़ा हैंडसम था, लड़की मतलब मेरे जैसी थी। मैं काले में आता हूं कि सांवले में आता हूं? सांवले में कि काले में? ईमानदारी से बोलना। सांवले में लोग बड़े गजब है, यहां बोल रहे हैं सांवले में, बाहर जाके बोलेंगे बाप जी काला ही आप तो यूं ही सांवला कहो। मैंने सब ठाए और सब मुंह रख के बातें करते हैं अपन, मुझे खुद को ही पता है मैं काला हूं, आपके सांवला कहने से क्या होगा। तो लड़की मतलब मेरे कलर की थी, थोड़ी सांवली से भी इक्कीस, एक तो यहां निशान भी था। तो लड़की ने कहा बाप जी, बहुरानी ने कहा बाप जी शादी को चार पांच दिन हुए हैं, मुझे मंदिर की कोई विधि नहीं आती, मैं पूजा कैसे करूं, मुझे सिखा दो। और, और मंदिर में चैत्यवंदन वगैरह मुझे कुछ आता नहीं है, तो मंदिर की विधि मुझे उधर की तो सामायिक वगैरह सब आती है, पर अब इधर आई हूं तो ये भी सीख लूं। नारियां बड़ी महान होती है, वे जिस घर में रहती है उसको रोशन करती है, पहले पीहर को रोशन करती है, उसके बाद ससुराल को रोशन करती है। इसलिए बेटियां कभी टेंशन नहीं होती, वो टेंशन होती है दस बेटों के बराबर होती है। तो मैं उनको कुछ समझा रहा था, अच्छी बच्ची थी, मुस्कुराते हुए आराम से बात करी थी। मैंने देखा वो जो लड़का था ना, बिल्कुल यूं मुंह लटका कर और यूं सुस्त सुस्त बैठा था। जब वो आधे घंटा पूरा हुआ, बच्ची ने कहा बाप जी मेरी इच्छा है आज मैं आपको अपने हाथ से गोचरी वराऊंगी। गोचरी समझते ना, आहार, मैं गोचरी वराऊंगी। मैं कहा ठीक है बेटा, पीछे किचन में चले जाओ। वो लड़का सामने आया, मैंने कहा यार तेरी शादी को चार पांच दिन हुए, ये तू मुंह लटका लटका कर ये चुपचाप गुण गंभीर होके क्यों बैठा है? उसने कहा बाप जी कोई बताऊं, आप देखियो कि मैंने केड़ी पत्नी मिली है। मैं कहा केड़ी वेड़ी मिली है? अरे बाप जी मैंने बिल्कुल आप फूटी आंख नहीं सुआ, मैंने बिल्कुल पसंद को नहीं, मैं तो मुंबई में हूँ, पापा जी रिश्तो तय कर दियो और मारे आप पल्ले पड़ गई है, मना बिल्कुल पसंद को नहीं। मैं कहा जो भी है शादी हो गई, चार दिन हुए, इस तरह मुंह लटका कर जिएगा, बेचारे की जिंदगी नरक कर देगा तू तो। अब जो भी है उसका मुस्कान से, प्रेम से, आनंद से उसका स्वागत करो। वो फिर भी थोड़ा सा दिमाग में बात घर नहीं की। मैंने कहा देख बेटा, भगवान जो करता है ना वो कुछ अच्छा सोच के करता है। तो मुझे वो कहता है इसमें क्या अच्छा हुआ? मैंने कहा चल अब मैं तुझे ठीक करता हूं, बता कोई भी आदमी चाहता है कि उसकी पत्नी पर कोई गलत नजर डाले? कोई चाहता है? कोई चाहता है? यस नो नहीं चाहता ना। मैंने कहा तुम्हें भगवान ने ऐसी पत्नी दी है, कम से कम इस पर कोई गलत नजर तो नहीं डालेगा। वो कहता है कोई क्या, मैं खुद ही नहीं डालूंगा।
मंत्र बना लो जीवन में हजार दुखों से दूर होने के लिए और जीवन के हर पल को सुख से जीने के लिए मंत्र बना लो। जो है प्राप्त वही है। फिर से बोल लो, जो है प्राप्त। भगवान ने जो दिया है मेरे जीवन को भाग्य से ज्यादा दिया है। जीवन का अगर दूसरा मंत्र हमें जीवन के लिए जोड़ना है तो वह है लिव विद इजीनेस। बोल लो तो, लिव विद इजीनेस। जीवन को बहुत सहजता से जियो, ज्यादा माथा फोड़ी नहीं, ज्यादा छाती कूटा नहीं, बहुत प्रसन्नता की जिंदगी जियो। सुबह उठो तो ऐसे आनंद से उठो कि आज पहली प्रभात है, और रात को सो तो इतनी तबीयत से सो कि आज अंतिम रात है, जितना नींद का आनंद ले लूं ले लूं। हर हालत में जीवन में फैसला कर लो, लिव विद इजीनेस। मैं जीवन को बहुत सहजता से जीऊंगा। कुछ आ गया उसका भी स्वागत है, कुछ चला गया कितनी माथाफोड़ी करेंगे, कितनी छाती कूटे करेंगे जिंदगी में। आदमी की जिंदगी है कितनी? सोमवार को आदमी जन्मता है, ठीक है ना? किस वार को? सोमवार को जन्मता है, मंगलवार को स्कूल जाता है, बुधवार को शादी करता है, गुरुवार को टाबर पैदा होते हैं। क्यों जी, ऐसे ही है ना जिंदगी। सोमवार को पैदा होता है, मंगलवार को स्कूल जाता है, बुधवार को शादी होती है, गुरुवार को खुद के टाबर होते हैं, शुक्रवार को बूढ़ा होता है, शनिवार को बीमार पड़ता है, रविवार को राम राम सत हो जाता है। अब सात दिन की जिंदगी में आदमी कितनी माथा फोड़ी पालेगा। जिंदगी के लिए मंत्र बना लो, लिव विद इजीनेस। मैं जीवन को बहुत सहजता से जीऊंगा, जो मिला है उसका आनंद उठाऊंगा। मैं आपको बताऊं, जब हम तीस साल पहले यहां आए थे ना, मेरे सिर के बाल उड़ने लग गए थे। डडा साहब को याद होगा, है? तो मेरे सिर के बाल तब उड़ने लग गए थे। लगभग अभी जितने उड़े हुए हैं ना, पौना भाग, मतलब यहां तक उड़ गया था, इतने इतने बाल थे सिर पे, बाकी सारा उड़ गया था। तो मुझे कई साधु साध्वी जी महाराज साहब, कई श्रावक लोग कहते थे, बाप जी आपको थोड़ा सा अपना कोई खून वगैरह की जांच करा लो। कोई एक इनके भतीजे थे, वो भी हमारे पास आया करते थे, भतीजे या भांजे जो थे वो भी मुझे रोज कहते, बाप जी कोई ब्लड की जांच करा लो, आपके बाल उड़ रहे हैं। मैंने एक दिन कहा, मैंने कहा यार मुझे लगता है भगवान मेरे साथ है। कहा मतलब बाल उड़ रहे हैं आपके? मैंने कहा देखो, मैं जिस धर्म में संत बना हुआ ना, वहां पर साल में एक बार या दो बार क्या करते हैं, सारे बाल हाथ से तोड़ते हैं। मैंने कहा ऊपर वाले ने कितनी बड़ी मेहरबानी कर दी, नब्बे परसेंट लोज उसने कर दी, दस परसेंट काम मेरे लिए छोड़ा है। जो मिला है सहजता से उसका आनंद ले लो। क्या कहा मैंने? जो जीवन में मिला है ना, सहजता से उसका आनंद ले लो। अगर आपके पास साइकिल है तो साइकिल का भी आनंद लीजिए, अगर आपके पास स्कूटी है तो स्कूटी का भी आनंद लीजिए, अगर आपके पास मोटरसाइकिल है तो मोटरसाइकिल का आनंद लीजिए, अगर आपके पास हाँ, 800 गाड़ी है 1.5 लाख की तो उसका भी आनंद लीजिए, और अगर आपके पास 80 लाख की ऑर्डर है तो उसकी भी आनंद लीजिए। फैसला ये कीजिए, मैं जीवन में जो मिला है उसका आनंद लूंगा, सहजता से उसका स्वागत करूंगा। हर परिस्थिति का, हर व्यक्ति का, हर बातचीत का, हर व्यवहार का, हर समाज की घटना का, जीवन में जो कुछ भी हो जाए उस हर चीज का मैं बहुत सहजता से आनंद लूंगा। कभी नाम ज्यादा चमक रहा है, चमकते हुए का आनंद लो। कभी लगता है नाम थोड़ा सा डाउन हो गया, उसका भी आनंद लो। जीवन में हर हालत में आनंद लेना सीखो। कभी अच्छा हो गया, अच्छे का आनंद है, कभी बुरा हो गया, बुरे का आनंद है। जो मिला है भगवान वो सब हमें नहीं दे सकता जो हम चाहते हैं। सुख का राज इतना सा है, जो उसने दिया है आप उसको चाहना शुरू कर दो, आप दुनिया के सबसे सुखी आदमी बन जाएंगे। जो उसने दिया है ना, जो उसने दिया है आप उसको चाहना शुरू कर दो सहजता से। ठीक है भाई, मेरी किस्मत में ऐसा था, मैं प्रेम से उसका स्वागत करता हूं। हाँ, ज्यादा माथा फोड़ी नहीं, ज्यादा छाती कूटा नहीं। एक बहन जी हमारे पास आई, उनके यहाँ पर छोटा सा सफेद निशान हो गया, बड़े सुस्त सुस्त थे। बाप जी एक साल हो गया मैं मुस्कुराई नहीं। मैंने कहा क्यों? कि मैंने देखो यहाँ सफेद वो होता है ना, सफेद दाग, सफेद दाग हो गया। मैंने कहा मंदिर में जाओ, 101 का प्रसाद चढ़ाओ, भगवान की बड़ी मेहरबानी है, उसने इस चेहरे पर दाग लगाया, जिंदगी में दाग नहीं लगाया। हम्म? भगवान की बड़ी मेहरबानी है, उसने कहां दाग लगाया? कहां दाग लगाया? केवल चेहरे पर दाग लगाया, जिंदगी में दाग नहीं लगाया। अरे कई लोग ऐसे भी हैं जिनके जिंदगी में दाग लग गया और वो जेल की हवा खा रहे हैं। हम्म? तो पहला नियम बना लो, लिव विद इजीनेस। अब एक बात बताओ, आप लोग काली मिर्च समझते हैं? काली मिर्च क्या होती है, क्या भाव आती है? पता है काली मिर्च क्या भाव आती है? हैं? 800 रुपया किलो, ठीक है, काली मिर्च 800 रुपया किलो आती है। अब काली मिर्च से सोचे, मैं काली हूं तो 800 रुपया हूं, अगर गोरी होती तो क्या होता? हम्म, सोचो। गंवार फली समझते हैं? गंवार फली क्या भाव आती है? 50 रुपए किलो आती होगी ना, या 70 रुपए किलो आती होगी। अब गंवार फली सोचे, मैं गंवार हूं तो 60 रुपए किलो, पढ़ी लिखी होती तो क्या होता? जीवन में जो मिला है ना मेरे भाई, ऊपर वाला बड़ा गजब का है। 1000 रुपए की, 2000 की पायल भी पांव में चली जाती है। और टिक्की कितने की होती है? कितनी टिक्की की होती है? 2 रुपये में तो 8 आती है। क्या 2 रुपये की? मैं इतना बोला नहीं हूं क्योंकि मुझे बोला बना दे, हैं? 2 रुपये में तो पूरा पत्ता आ जाता है। और टिक्की 2 रुपये की होती है तो भी माथे पर रहती है। जिसके जो योगानुयोग होते हैं, ईश्वर उनके जीवन की जो व्यवस्था कर दे। पर जीवन का ये मंत्र बना लो, लिव विद इजीनेस। परिस्थिति बिगड़ी, सबकी एक जैसी रहती है क्या बताओ? किसी के सबकी एक जैसी रहती है? करोड़पति करोड़पति रहते हैं, पर उसको रोडपति बनने में वक्त लगता है क्या? कई रोडपति 30 साल पहले जब हम आए थे, जो रोडपति थे स्कूटर में चल रहे थे, आज इस शहर के वो राजा बने हुए। और कई जब उस समय जो शहर के राजा बने हुए थे, आज वो एक्टिवा भी ढूंढ रहे होंगे। तो वक्त तो सबका बदलता है मेरे भाई, इतना सोचो।
जिन कपड़ों को कभी अंग्रेजों के गवर्नर पहनते थे, हम्म, बड़े बुजुर्ग, जिन कपड़ों को कभी अंग्रेजों के गवर्नर पहनते थे, आज उन कपड़ों को हमारे देश में बैंड बजाने वाले पहन रहे हैं। वक्त सबका बदलता है। दुनिया में वक्त किसका नहीं बदलता। गवर्नर जिन कपड़ों को पहनते थे, टिप टॉप बन के चला करते थे, आज वे कपड़े हमारे यहां बैंड वाले पहन रहे हैं। वक्त सबका बदलता है, इसलिए वक्त को कहो हे वक्त गरूर मत कर, क्योंकि वक्त को वक्त बदलते वक्त नहीं लगता है। वक्त को वक्त बदलते वक्त नहीं लगता है। इसलिए अगर आसमान में है तो गरूर मत करो और जमीन पर है तो गिला मत करो, क्योंकि वक्त को वक्त बदलते वक्त नहीं लगता है। जिंदगी के लिए फैसला कर लो, लिव विद इजीनेस, हर परिस्थिति को सहजता से लेंगे। किसी ने आकर फूलों की माला पहना दी, आनंद है। किसी ने आकर कहा बाप जी आज आप प्रवचन बहुत अच्छे हो, ठीक है प्रभु जी की कृपा। कोई के आज कोई मजा नहीं आयो, ठीक है प्रभु जी की कृपा। हर हालत में सामने वाले के शब्दों से अगर आप अपने मन को प्रभावित करते रहेंगे तो आप वे बल्ब बन जाएंगे जिनको जलाना भी किसी दूसरे के हाथ में और बंद करना भी किसी दूसरे के हाथ में। आपके जीवन की खुशियों का स्विच किसी और को मत दीजिए कि कोई आपकी तारीफ करे तो आप मुस्कुरा दें और कोई आप पर टिप्पणी करे तो आप सुस्त हो जाएं। अपने जीवन के बल्ब का स्विच अपने आप में रखिए। मुझे कब मुस्कुराना यह फैसला मैं करूंगा, किसी के शब्दों के आधार पर नहीं करूंगा, परिस्थिति के आधार पर। जीवन को अगर मिठास भरा जीना चाहते हैं तो निर्णय कर लो, मैं जीवन की हर व्यवस्था को सहजता से लूंगा, परिस्थिति के आधार पर अपनी मनस्थिति को प्रभावित नहीं करूंगा, क्योंकि परिस्थिति कभी भी बदल सकती है, पर जो व्यक्ति बदली हुई परिस्थिति में भी अपनी मनस्थिति को ठीक रखना जानता है, क्या कहा मैंने? जो बदली हुई परिस्थिति में भी किसको? अपनी मनस्थिति को। परिस्थिति सबकी बदलेगी। किसके काले बाल जीवन भर काले रहे हैं बताओ? सबके धोले होने हैं कि नहीं? किसका सुंदर चेहरा जीवन भर सुंदर चेहरा रहा है? चेहरे पर झुर्रियां आनी है कि नहीं? अगर आप गोरे और सुंदर रहना गुमात मत करना, घर में दादी सा को देखना और सोचना मने भी एक दिन एड़ो ही होना है। हुँ? अगर आपके पास बहुत पैसा है ना तो गुमान मत करना, किसी अमीर आदमी के बुरा वक्त आ गया उसको देखना, मुझे भी एक दिन ऐसा ही होना है। जीवन में परिस्थिति के आधार पर अपनी मनस्थिति को प्रभावित मत कीजिए, क्योंकि परिस्थितियां आपके हाथ में नहीं है, पर बिगड़ी हुई परिस्थिति में भी मनस्थिति हमारे हाथ में है। एक बहुत प्यारी कहानी कह रहा हूं, शायद ये ऐसी कहानी जिस कहानी को जीवन में हजार बार हमने जिया है और जब जब इस कहानी को जीते हैं, दुनिया में इससे बेशकीमती कहानी नहीं हो सकती। कहानी है एक संत की।
संत बड़े गजब के आदमी, गांव के बाहर एक पेड़ की छाया में रहते थे। बहुत ध्यान से सुनना कहानी को। मैं समझता हूं जीवन में हर पग पग पर जो आपके जीवन साथी बनकर कहानी काम आएगी वो ये कहानी है। पग पग पर संत गांव के बाहर रहते और कुछ भी नहीं था उनके पास, कोई कुटिया बुटिया, कोई आश्रम वाश्रम, कोई तीर्थ वीरथ, कोई मंदिर वंदिर, कुछ नहीं था। एक नीम की पेड़ था, उसके नीचे वो बैठे रहते और बिछाने के लिए भी कुछ नहीं, जो जमीन थी उस पर ही बैठे रहते और पहनने को भी कुछ नहीं, केवल एक अंगोछा पहना हुआ था और खाने को भी कुछ नहीं, केवल एक मिट्टी की थाली थी। समझ में आ गया संत के पास क्या क्या था? ऊपर नीम की छाया, नीचे जमीन का आंगन, हाथ में मिट्टी का कटोरा और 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 पहनने को एक अंगोछा, बस। इसके अलावा संत के पास कोई दौलत नहीं थी। लेकिन संत बड़ा गजब का आदमी, बड़ा गजब का आदमी, जब देखो तब <laughs> मुस्कुराता, भगवान तूने खूब दिया है, दाता तूने खूब दिया है, किस्मत से ज्यादा दिया है, अरे मैं बहुत सुखी आदमी हूं, मुझे कोई दुख नहीं है, मैं दुनिया का सबसे सुखी आदमी हूं। आप जब भी जीवन में चिंतन करेंगे ना, मैं बहुत सुखी हूं, भगवान मैं मंदिर में इसलिए नहीं आया कि मैं स्वर्ग में जाऊं, मैं मंदिर में इसलिए नहीं आया कि मैं नरक से बच जाऊं, मैं तो मंदिर में सिर्फ तेरे लिए आया हूं। किसके लिए आया हूं? सिर्फ तेरे लिए आया हूं। इसलिए जो मिला है ना उसका शुक्राना अदा करो। और वो संत हर दो मिनट में कहता, भगवान तुम बड़ा दयालु है, बड़ा कृपालु है, तूने खूब दिया है, मुझे कोई कमी नहीं है। एक बहुत पैसे वाला आदमी रोज उधर से गुजरता और रोज सोचता, यार ये महाराज बड़े गजब के हैं, कुछ भी नहीं है, है? एक अंगोछा पहना है, एक मिट्टी की थाली, और है क्या इनके पास, और नाटक कर रहे हैं, भगवान तूने खूब दिया है, भगवान तूने खूब दिया है, अरे अभी तक तो मुझे भी खूब नहीं दिया, इसको कहां से दिया है? पर बस एक दिन उस अमीर के मन में आया कि देखूं तो सही कि भगवान ने इसको खूब कैसे दिया है। क्या मन में आया? देखूं तो सही कि भगवान ने इसको खूब कैसे दिया है। और ये पता करने के लिए वो एक कुर्सी लगाकर थोड़ी दूरी पर बैठ गया। कुर्सी लगाकर बैठ गया और ग्यारह बज गए। महाराज भगवान तू बड़ा दयालु, तू सब देता है, कोई कमी नहीं है। बारह बज गए, भगवान तू खूब देता है। एक बज गई, डेढ़ बज गए, दो बज गए, ढाई बज गए। अमीर को लगा महाराज का माथा क्या है, क्या है, खिसका हुआ है। अरे सुबह से भूखे बैठे और नाटक कर रहे हैं, भगवान तू खूब देता है, भगवान तू खूब देता है, भगवान तू खूब देता है, पागल है क्या महाराज? तभी तकरीबन ढाई बजे उस अमीर आदमी ने देखा कि एक गांव का किसान आया, तौलिया खोला, रोटी निकाली, गांठ खोलकर और संत की थाली में डाल दी। अमीर को लगा यार महाराज की बात में दम तो है, रोटी मांगने नहीं गई और अपने आप थाली में आ गई। महाराज ने रोटी को देखा, बड़े खुश हुए, हाथ ऊपर किया, भगवान तुम बड़ा दयालु बड़ा कृपालु है, भूख लगे तो भोजन भी भेज देता है। वो तो यूं प्रार्थना कर रहे थे, इतने में कुत्ता आया। अब क्या हुआ, रोटी को रोटी को लेकर चला गया, सामने खड़ा हो गया, रोटी कुत्ता खा रहा था। अमीर को लगा अब महाराज आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएंगे, इस कुत्ते की पिटाई तय है। महाराज ने प्रार्थना की, भगवान बड़ा दयालु, तूने भोजन भेजा। थाली में हाथ डालो, देखा रोटी कहां गई है, रोटी कहां गई है, रोटी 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 कहां गई, रोटी तो है ही नहीं। रोटी नहीं मिली तो संत ने देखा सामने कुत्ते के मुंह में रोटी। वो वास्तव में तब तक तो बैठे थे, अब खड़े हो गए। कुत्ते को मारने के लिए नहीं, भगवान को प्रार्थना करने के लिए है। उन्होंने दोनों हाथ ऊपर किए और दोनों हाथ ऊपर करके भगवान से प्रार्थना करने लगे, हे भगवान तुम बड़ा दयालु है, तुम बड़ा कृपालु है, तू मेरे सारे काम पूरे करता है। अरे प्रभु ये तेरी ही मेहरबानी है कि तू कभी-कभी इस बंदे को उपवास करने का भी सौभाग्य प्रदान कर दिया करता है। जो व्यक्ति आने पर खाने का आनंद उठाता है और जाने पर उपवास का आनंद उठाता है, दुनिया में उसको कोई भी दुखी नहीं कर सकता। मैंने कहा परिस्थितियां बदल सकती है, पर फिर भी अपने मन में सहजता रखिए। ठीक है, होना था सो हो गया। हर हालत में अपने जीवन में माना सासू मां ने टेढ़ा बोल दिया, टोक दिया, मन के विपरीत बोल दिया, बुरा मत मानिए। सास तो अगर शक्कर की होगी तो भी टक्कर तो मारेगी, है? सास किसकी होगी? शक्कर की होगी तो भी टक्कर तो मारेगी। सासू मां ने अगर टोक दिया तो टोके का बुरा मत मानिए, ठीक है, सहजता से ले लो, बड़े हैं, टोक दिया टोक दिया। कोई नुकसान लग गया, ठीक है, लग गया लग गया, कोई बात नहीं। कमाया भी इसी में था। अभी पता है ये दो तीन साल से, एक दो साल से जिन लोगों के जमीन के धंधे हैं ना, उनके चेहरे बड़े लटके हुए हैं, है ना। जिन लोगों के जमीनों के धंधे हैं उनके चेहरे बड़े लटके हुए हैं। क्यों? क्योंकि पहले इनकी आदत रही हजार में खरीदो और लाख में बेचो। कोई है क्या जमीनों के धंधे वाले? कौन है? मैं जानता नहीं हूं भैया, मैं तो किसी को अभी नया नया आया हूं, है? तो पहले की आदत रही हजार में खरीदो लाख में बेचो। अब ये दो तीन साल से क्या हो गया, तीन करोड़ में खरीदो और ढाई करोड़ में बेचो। तो उनके चेहरे थोड़े उदास है। तो मैं उनको कहना चाहूंगा, मेरे भाई सुस्त मत बनो, ये सोचकर मन में खुश हो, केवल तीन जमीनों में आपने नुकसान उठाया है, अब तक हर जमीन को आपने एक में खरीद कर सौ में बेचा है। परिस्थितियां बिगड़ रही है, परिस्थितियां बदल रही है, पर बदली हुई परिस्थिति में भी जो व्यक्ति सहजता से जीवन की हर व्यवस्था को स्वीकार कर लेगा, वो आदमी अपने जीवन को भरपूर आनंद से जी लेगा। ठीक है, जो मेरा है वो जाए नहीं। सभी लोग बोल लो तो, जो मेरा है, जो मेरा है वो जाएगा नहीं। बोल लो सब, जो मेरा है, एक बार और, जो मेरा है, अंतिम बार, जो मेरा है, और जो चला गया वो मेरा था ही नहीं। जो आदमी इस मंत्र को जीवन में जीता है, जो मेरा होगा वो जा नहीं सकता, और जो चला गया समझो वो तुम्हारा था ही नहीं। तो माथा फोड़ी मत करो। हर हर हालत में जीवन के इस तीसरे मंत्र को जीवन के साथ जोड़ लो, और वो है भगवान जो करता है सो। सुना है ना आपने, भगवान जो करता है, सुना है सबने सुना है? भगवान जो करता है सो अच्छा करता है। कोई ना कोई अच्छा सोच के जीवन में ऐसा योग आया होगा, कोई ना कोई अच्छा समझ के भगवान ने ऐसा किया होगा। जब जीवन में जिसके साथ वो होना होता है, देखो भाई, कोई भी इंद्रधनुष कोई एक रंग से तो नहीं बनता है ना। रेनबो कौन से कलर से बनता है? लाल से, पीले से, गुलाबी से, अरे सारे रंग मिलते हैं तो जिंदगी में रेनबो बनता है। तो जीवन में कभी उठा पटक भी आई, कभी बहुत प्यार मिला, कभी पत्नी बहुत मुस्कुरा कर बोली, कभी थाने में पहुंच गई, ठीक है, हर परिस्थिति का आनंद है। कभी पति कितने प्यार से बोले थे और वही जब झल्ला कर चिल्ला कर गुस्से में बोलते हैं, उसका भी आनंद है। जब वो प्यार में बोल रहे थे तब भी आनंद लिया, गुस्से में बोले थे तब भी आनंद है। खाना खाने बैठे <laughs> मनपसंद खाना आ गया, आनंद है, नहीं आया तो भी आनंद है भाई। अगर सब्जी में नमक है आनंद है, और नमक डालना भूल गई दुगुना आनंद है, आज आम्बिल करने का लाभ मिल गया। जो व्यक्ति परिस्थिति जैसी सामने आ रही है उस परिस्थिति में भी ये सोचकर सहजता से उसको स्वीकार कर लेता है, आनंद है, कोई बात नहीं। अगर आपको लगता है आपकी बेटी तीस साल की होगी, अभी शादी नहीं हुई, टेंशन मत पालो। हे भगवान मारे बेटी की शादी है भगवान, पीरे में बापड़ी सुख से बैठी है, सास गई नहीं है भाई, साड़ी मातो मातो ढको और वही खाना बनाओ और वही छाती गुट्टो करो, घर में आप आराम से बैठी है अभी। अगर आप परिस्थिति को सहजता से लेंगे ना तो परिस्थिति आपके मन को प्रभावित नहीं करेगी। और मंत्र जीवन में हमेशा याद रखो, भगवान जो करता है सो, बोल लो, भगवान जो करता है सो, उसकी बड़ी गजब की व्यवस्था है। वो मां के पेट से बच्चे को बाद में पैदा करता है, पर मां का आंचल दूध से पहले भर देता है।
उसकी इतनी तकड़ी व्यवस्था है, पहले मां का आंचल दूध से भरता है, फिर मां के पेट से बच्चा बाहर आता है। जब जीवन की व्यवस्था देता है, जो जन्म देता है तो चोंच देता है, वो चुग्गा देता है। सुबह सबको भूखा उठाने वाला रात को सबको भरपेट सुलाता है। ये उसकी तकड़ी व्यवस्था है। इसलिए अपने जीवन में इस मंत्र को याद रखो, भगवान जो करता है सो। कभी खुशी आ गई आनंद है, ना खुशी आ गई आनंद है, हर परिस्थिति का आनंद है, मन चाह हो गया आनंद है, मन चाह नहीं हुआ आनंद है, कोई दिक्कत नहीं। पता है कल रात को थोड़ी सी इन लोगों को, जो आयोजक लोग थे ना, इनको शोभा यात्रा को लेकर थोड़ी प्रशासनिक दिक्कत आई कि भाई आप 9 बजे नहीं निकाल पाएंगे, वहां कोई दूसरा कार्यक्रम है, आपको अनुमति नहीं जा रही है, थोड़ी चिंता हुई। हमने कहा ठीक है, सहजता से ले लो, अच्छा है। <laughs> बैंड बाजा की माथा फोड़ी खत्म, छाती गोटे खत्म, चुपचाप निकलेंगे, वहां पहुंच जाएंगे, प्रवचन शुरू कर देंगे। जो व्यक्ति परिस्थिति को सहजता से स्वीकार कर लेगा ना, उस व्यक्ति की मनस्थिति बिल्कुल सही बनी रहेगी। हम भीलवाड़ा में थे, Chandraprabhji महाराज का यहां से अंगूठा कट गया था। उस समय प्रवचनमाला चल रही थी मैदान में, और यहां से कांच की एक अलमारी थी, वो अलमारी को खोल रहे थे तो अंदर का कांच कटा हुआ था, तो बिल्कुल यहां से लटक गया था अंगूठा कट के, ये वाला सीधे वाला। तो बड़ी एक बार तकलीफ हुई और बहुत खून, बेहिसाब खून बह रहा था। तो मैं भी झट से गया और झट से हाथ पकड़ा और उन्होंने झट से दूसरा हाथ ऊपर किया और चेहरे पर मुस्कान ली। मैंने कहा मतलब अभी मुस्कुरा क्यों रहे यार, इतना खून बह रहा है। तो सीधा इन्होंने जवाब दिया, भगवान ने क्या गजब दिया, लगने का योग था, कांच से कटने का योग था, अंगूठा कट के रह गया, गर्दन बच गई। क्या अंगूठा कट कर रह गया पर गर्दन बच गई। जो व्यक्ति परिस्थिति के बिगड़ने पर उसे भगवान का प्रसाद मान लेता है, ठीक है जो हुआ भगवान की कृपा है, भगवान जो करता है सो बोल लो एक बार, भगवान जो करता है सो बोल लो एक बार, भगवान जो करता है सो ठीक है। हालांकि हर जगह इसको लागू मत करना, भगवान जो करता है सो। समझो सासू मां मंदिर गई, दर्शन करने आ रही है, एक्टिवा वाला टक्कर मार दी, उन्होंने गोडे रे लाग गई, सासू मां घर आने कही बेटा हमारो गोडो टूट गयो। अब थे कहीं बोलोला मारी बात यहाँ डुबोला मने मारा नाम हिलाओला कि Lalitprabhji महाराज सिखायो भगवान जो करता है सो, तो हर हर जगह इसको लागू मत करना, गड़बड़ हो जाएगी। एक बात तय है, जीवन में 10% आपको लगता होगा कि भगवान जो करता है अच्छा नहीं करता, पर मैं आपको बता दूं जीवन में वही होता है, बोल लो, जीवन में वही होता है जो होना होता है। इसलिए होनी को हम टाल नहीं सकते, इसलिए हर व्यवस्था को टेंशन लेस, सहजता से आप प्रयोग करके देखना। आपका किसी में 1 लाख रुपया डूब गया, अब आपके पास दो तरीके हैं। नंबर एक है हमारे रुपये डूब गया, मैंने पहली कोई कहा था पार्टी अब उठ वाली है, सटर नीचे आने वाला है, जाने वाला है, ये है वो है, रात भर आप सोचते रहेंगे मैंने क्यों दिए, मैंने क्यों दिए। और वहीं चोखो यो मारा हाथ टाइट है, दान दीजो को नहीं, भगवान ने दूसरो रास्तो निकाल दिया, माथा फोड़ी खत्म, छाती कुटो खत्म। अगर आप सहजता से उस परिस्थिति को लेंगे, ठीक है। एक बार अपना हाथ ऊपर करो तो देखो मेरी स्टाइल में, यो जी को यो वाह, आपको अभी कुछ लगा हल्की हो रही है थोड़े? जैसे ही परिस्थिति बिगड़े, परिस्थिति बिगड़ना पार्ट ऑफ life है, सबके जीवन में बिगड़ सकती है। याद रखना, विपत्ति आए तो जीवन में आपत्ति मत कीजिए, क्योंकि दूध फटने पर वे ही लोग उदास होते हैं जिन्हें जिंदगी में रसगुल्ले बनाने नहीं आते। दूध फटना पार्ट ऑफ life है, लेकिन फटे हुए दूध से रसगुल्ला बनाना यही आर्ट ऑफ life है। तो मैंने कहा भगवान ने जो किया है ना, भगवान जो करता है सो हर जगह लागू मत करना, पर खुद के जीवन के लिए, दूसरे के लिए लागू मत करना, पर खुद के जीवन के लिए भगवान जो करता है सो, भगवान जो करता है सो बोल लो तो अच्छा करता है। भगवान जो करता है अच्छे के लिए करता है, अच्छा सोच के करता है, कुछ अच्छा मान के करता है। भगवान ने कुछ अच्छा सोचा होगा तभी तो हमारे लिए ऐसा कर रहा है। एक बार क्या हुआ, एक महानुभाव हमारे पास आए, कहने लगे बाप जी मेरी पत्नी ऐसी है, लोगों को पता नहीं दूसरों से बहुत शिकायत है, हर एक आदमी को दूसरों से शिकायत है, उसे लगता है वो सही नहीं है मैं सही हूं। हर एक आदमी को दूसरे से शिकायत है, मेरी पत्नी सही है, पत्नी को शिकायत है मेरी पत्नी सही नहीं है। मैं कभी किसी घर में कह दूं ना, किसी भी महिला को, बहन जी आपके पति देवता है, वो सीधा कहते हैं बाप जी थाने के मालूम हमारी आत्मा जाने हैं। और अगर कोई पति ने कह दूं, अभी बेंगलोर में एक अच्छे अमीर घर में था, मैंने तो ये लाड में कहा, मैंने कहा भाई साहब आपकी धर्मपत्नी बहुत अच्छी है, देवी महिला है, देवी। मुझे कहते हैं बाप जी साथ में ले जाओ, सात दिन में घर ढूंढते हुए नहीं आओ तो मुझे कह देना। मतलब पता नहीं लोगों को हमेशा ऐसा क्यों लगता है कि मैं अच्छा हूं और सामने वाला गलत है। तो वो मेरे पास आए और आकर कहने लगे बाप जी मुझे ऐसी पत्नी मिली है, मुझे ऐसी पत्नी मिली है, मुझे ऐसी पत्नी मिली है। मैंने कहा मिली तो यार कैसी मिली? अरे बाप जी कोई बताऊं, एड़ो खाना बनावे, एड़ो बोले, एड़ी है, आपने कोई बताऊं। हमें के जेड़ी भी है, आज से एक नियम ले लो पॉजिटिव, अब जो भी पत्नी काम करे उसकी तारीफ करना, प्रशंसा करना कि तू बहुत अच्छी है, तू बहुत अच्छी है। ठीक है, घर गया। अब मैंने तो कुछ अच्छे अर्थ में कहा, अब वो तो डेढ़ बुद्धि का आदमी खाना खाने बैठा, क्या सब्जी बने है, रोज तो पता नहीं कैसी सब्जी होती है, आज तो मजा आ गया खाने में, क्या दाल बनाई है, अरे लागे पूरी की पूरी दाल पी जाऊं, फुलके तो ऐसे बनाए हैं जैसे बिल्कुल तूने आ, क्या बोलो ना कैसे बोलते हैं आप लोग, फुलके कैसे बनाए हैं जैसे कोई गुलाब के पंखुड़ियों की तरह नरम नरम फुलका बनाया। पत्नी दो मिनट तो सुनते रही, अंदर गई, बेलन लेकर आई और लाके पीछे से दो पर तीन, एक पर एक, एक पर एक, एक पर एक। और उसने कहा करते क्या, अरे एक पर एक, हैं? हैं? समझते क्या हो अपने आप को, रोज खाना मैं बनाती हूं तो कहते हो कैसा रद्दी खाना बनाया, आज पहली बार पड़ोसन ने बनाया तो क्या मजा आ रहा है।
तो हर जगह लागू मत करीजो, पण खुद री जिंदगी मारी बातें लागू तो करनी है, पर हर जगह नहीं, खुद की जिंदगी में जरूर लागू करना। और खुद की जिंदगी में लागू करना है तो याद कर लो, भगवान जो करता है सो। चलो बाकी बात छोड़ो, अपन बचपन की उस कहानी को याद करके आज का प्रवचन अब पूरा करते हैं। और बचपन में आपने सुना है राजा का अंगूठा कटने वाली कहानी। चलो किस किस ने सुनी बताओ, किस किस ने सुनी है? हम इस कहानी को सुने हुए तो हैं पर इसको जी नहीं पाते ना। अंगूठा कटने वाली कहानी, राजा का अंगूठा कट गया, मंत्री आया, राजा पीड़ा से करा रहा था, ओए माए ओए माए ओए माए। तो मंत्री ने यही पूछा, क्या बात है राजन, आप इतने उदास क्यों? अरे मेरा अंगूठा कट गया। मंत्री के मुंह से भूल से निकल गया, महाराज क्यों उदास होते हो, भगवान। अब उसका तो ये कहना हुआ और राजा का पारा चढ़ना हुआ। तय है भाई, उस किसी के मन के प्रतिकूल बात कहेंगे तो आक्रोश तो आएगा ही, गुस्सा आएगा ही। और राजा को लगा ये मंत्री दो कौड़ी का आदमी है, मेरा अंगूठा कटा और कहता है भगवान जो करता है, उठाओ इसको कारागार में डाल दो, ये मंत्री बनने के लायक नहीं, दो कौड़ी का आदमी। उठाया गया, मंत्री को कारागार में डाल दिया। मंत्री भी सोची, अरे भगवान मैं क्यों माथा लगाया फालतू। एक महीना बीता, डेढ़ महीना बीता, एक दिन राजा जंगल में शिकार खेलने गया, घूमने गया, रास्ता भटक गया, जंगल से जंगल, जंगल से जंगल, जंगल से जंगल जाता रहा, एक पर एक, एक पर एक जंगल आगे बढ़ता रहा और तीन दिन घूम गए, तीन दिन बीत गए, रेगिस्तान में भटकता रहा, पर रास्ता न मिला तो न मिला। हम्म, भटकते भटकते उसको अपना शहर तो नहीं मिला, पर वो आदिवासियों की बस्ती में पहुंच गया और भीलों ने उस राजा को घेर लिया और कहा, ये जो भी आदमी है इसको भगवान ने हमारे यहां भेजा है, हमें किसी की बलि देनी थी, हम इसकी बलि देंगे। राजा ने कहा, अरे बलि, मैं राजा हूं, राजा। भीलों ने कहा, आएगा राजा, हट, हमारे यहां कोई राजा वाजा नहीं है। पकड़ लिया, नहला धुला दिया गया, केसर चंदन और उसका कुमकुम का टीका लगा दिया गया, पूजा कर ली गई देवी के सामने, उसके हाथ पांव बांध दिए गए राजा के, कटार उठ गई, मंत्रोच्चार हो गया, रुंडमंड स्वाहा, रुंडमंड स्वाहा, रुंडमंड स्वाहा के मंत्र चल गए और कटार उठ गई। और जैसे ही राजा की गर्दन पर कटार चलने वाली थी कि तभी पास में खड़े हुए एक बूढ़े आदमी ने कहा, अनर्थम, घोर अनर्थम, इस आदमी की बलि नहीं हो सकती क्योंकि इसका अंगूठा कटा है और जिसका अंग भंग होता है उसकी बलि नहीं हो सकती। राजा बच गया, डोरियां खोल दी गई, छोड़ दिया गया। भटकता भटकता आठ दिन में वापस अपने नगर में पहुंचा। नगरवासी राजा को ढूंढ रहे थे, राजा को पाकर बड़े खुश हुए। राजा सभा में आया, रास्ते भर तक सोचता रहा, यार मंत्री ने जो कहा सही कहा था, भगवान जो करता है सो, अगर मेरा अंगूठा न कटा होता तो आज मेरी बलि तय थी। आया, मंत्री को बाहर निकलाया, सॉरी कहा भाई सॉरी, सारी घटना सुनाई, इस तरह जंगल में गया, फंस गया, भीलों ने पकड़ लिया, बलि की तैयारी हुई और मेरा तो अंगूठा कटा, मैं बच गया, बात तेरी शर्तिया सही है, भगवान जो करता है सो अच्छा करता है। पर मैं दस दिन से एक ही बात सोच रहा हूं, मेरे साथ भगवान ने जो किया अच्छा किया, पर तू डेढ़ महीने से जेल में पड़ा है, कारागार में, ये कैसे अच्छे के लिए हुआ? मंत्री ने कहा महाराज ये तो और भी अच्छे के लिए हुआ। क्या कहा? ये तो और भी अच्छे के लिए हुआ महाराज। सोचो अगर मैं जेल में नहीं होता तो घूमने के लिए अपन दोनों साथ में ही जाते। बुद्धि लगा लो, आगे क्या होगा, बुद्धि लगा लो, बुद्धि लगा लो, बुद्धि लगा लो। आगे बोलूं, समझ में आएगी? अपन दोनों साथ में ही जाते हैं महाराज, दोनों ही रास्ता भटकते, दोनों ही भीलों के द्वारा पकड़े जाते महाराज। आपका तो अंगूठा कटा था सो आप तो बच जाते और बलि का बकरा। एक बार अब तो हाथ ऊपर करके कह दो, भगवान जो करता है सो, हैं? भगवान जो करता है सो। इसलिए आज से ये फैसला कर रहे हैं, जिंदगी को स्वर्ग भरा बनाने के लिए हम टेंशन फ्री life जिएंगे। क्या? टेंशन फ्री life, कोई टेंशन नहीं, कोई दिक्कत नहीं, कोई चिंता नहीं, कोई तनाव नहीं। जीवन का फैसला है, विषाद में जिंदगी नहीं जिएंगे, जीवन को हमेशा प्रसाद में जिएंगे। किसमें? विषाद में नहीं जिएंगे, किसमें जिएंगे? जीवन को हमेशा प्रसाद मानकर जिएंगे। और जो व्यक्ति अपने जीवन को प्रसाद मानकर जी लेता है, क्या न माने? विषाद न माने, क्या माने? प्रसाद मान ले। भगवान जो दियो अच्छो दियो, जो करियो अच्छो करियो, जैसो करियो अच्छो करियो। और हाँ, जीवन में अगर अंतिम बात आप हमारी तरफ से अपने आप के लिए अगर नोट करना चाहते हैं तो नोट कर लो। जीवन का अंतिम मंत्र आपके लिए नोट कर लो, और वो है, भगवान ने चेहरा कैसा भी दिया है पर भीतर के भावों को हमेशा निर्मल रखो, क्योंकि याद रखना दुनिया में कोई भी आदमी चेहरे से महान नहीं होता है। आदमी जब भी महान होता है तो अपने चरित्र से महान होता है। बोल लो तो, दुनिया में कोई भी आदमी, कोई भी आदमी, कोई भी आदमी चेहरे से महान नहीं होता है। कोई समझ लो गोर और गट्ट है, अब क्या होगा? आप में कोई है क्या जो शादीशुदा है? कौन है शादीशुदा? कौन है आप में? आप हैं तो खड़े होके आ जाओ।
वैसे एक बात बताऊं, हमें पता लग जाता है कौन कंवारा है कौन शादीशुदा है। महिलाओं के गले में अगर मंगलसूत्र लटक रहा हो तो समझ लो वो शादीशुदा है। आदमी का अगर चेहरा लटक रहा हो समझ लो अब यहाँ करोड़ है जने चेहरा लटके, मैंने देखो बिल्कुल मस्त बैठा। तो अच्छा एक बात बताओ, चलो आपके माध्यम से सबको बताता हूं जीवन की बात। आप अभी समझ लो मुंबई गए, सुंदर लड़की या महिला आ रही है, चलो दिमाग में लो, आप इधर से जा रहे हैं, उधर से सामने एक सुंदर लड़की आ रही है, अब क्या होगा?
देखेंगे, देखेंगे,
माइक पास में लो, देखेंगे। लड़का तो ईमानदार है भाई, ताली बजा दो, नहीं तो बेईमानी कर जाता, मैं तो मुंह घुमा लेता है? और ऐसा नहीं आप देखेंगे, सत्तर साल का डोकरा होगा ना, वो भी एक बार तो देखेगा, तो इसलिए घबराओ मत। अच्छा देखेंगे, अब वो आगे आ रही है, आप बराबर जा रहे हैं, अब क्या होगा?
वापस देखेंगे, वापस देखेंगे,
हैं? वापस देखेंगे, ये तो कुछ ज्यादा ईमानदार है। <laughs> अच्छा मुझे एक बात बताओ, वो चेहरा आपको कितनी देर तक याद रहेगा?
दस पंद्रह मिनट।
दस पंद्रह मिनट बस, ठीक है। ध्यान से समझना, बड़ी मनोवैज्ञानिक चीज बता रहा हूं जीवन में जोड़ने के लिए। सुंदर चेहरा सामने आया, पर ये बाबू बोल रहे हैं दस पंद्रह मिनट याद रहेगा। आप लोगों को कितनी देर याद रहेगा? इतना ही लगभग, या घंटा दो घंटा, या पत्नी सामने ना आए तब तक, है? दस पंद्रह मिनट याद रहेगा ना। अब मुझे एक बात बताइए, हम्म, आप मुंबई में हमारे पास आए और मैंने कहा भाई ये एक पैकेट है, चेन्नई में मोहनचंद जी डढा रहते हैं ना, उनको ले जाकर दे देना। आपने कहा हुक्म बाप जी दे दूंगा। आप उनके घर गए, जाकर देखा भाई बड़ा संपन्न घर है, भाई महाराज साहब ने एक पैकेट भेजा है। और जैसे ही वो घर के मालिक को पता लगा, वो घर से बाहर आए, पधारो साहब पधारो, स्वागत है। आपने सोचा यार इतने बड़े आदमी ठेठ दरवाजे तक मुझे लेने के लिए आ गए। आपने वो पैकेट पकड़ाया, ले वो साहब, क्या नहीं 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 अंदर चलो भोजन करना पड़ेगा। अरे नहीं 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 भोजन भोजन करना पड़ेगा। वो आपको भोजन भी अंदर कराने लिए लेकर गए, पास में बैठा कर गरम गरम फुल्का, गरम गरम फुल्का, गरम गरम फुलके से आपको खाना खिलाया। दरवाजे तक छोड़ने भी आए। क्या कहा? दरवाजे तक छोड़ने भी आए और पूछा किसमें जा रहे हो? आपने कहा ऑटो करें। नहीं ड्राइवर साहब इनको घर पे छोड़ के आ जाओ। और उनकी गाड़ी घर पर छोड़ने आई। पीछे से एक फोन आया उन्हीं व्यक्ति का जिनके घर आप गए, और भैया आराम से पहुंच गए। आपने कहा अरे खणी खम्मा पहुंच गई हो। मुझे एक बात बताओ, वो चेहरा आपको कब तक याद रहेगा? माइक पास में लेकर मरते दम तक याद रहेगा ना।
मरेंगे तब तक याद,
आपको क्या सीख मिली? जीवन में आदमी का चरित्र मान होता है कि चेहरा मान होता है?
चारित्र में
भगवान महावीर भगवान महावीर मंदिरों में इसलिए नहीं पूजे जा रहे कि उनका चेहरा सुंदर था। भगवान महावीर मंदिरों में इसलिए पूजे जा रहे हैं क्योंकि उनका जोर से बोलेंगे क्यों?
चरित्र, चरित्र महान था।
हम में से किसी को भी भगवान का चेहरा याद है कि उनकी नाक कैसी थी, कि गाल कैसे थे, कि आंख कैसी थी? नहीं ना, पर उनका चरित्र हम सब लोगों को याद है। इसलिए जिंदगी में अगर अंतिम बात आज की सीखनी चाह रहे हैं तो ये बात सीख लो, और वो है मैं केवल चेहरे पर नहीं अपने चरित्र पर ध्यान दूंगी। देखो होता क्या है, आपका घर में हुआ नहीं एक छह महीने का टाबर हुआ है, क्या होता है, छह महीने का एक टाबर होता है और वो यूं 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 हाथ पांव मारता है। तब सब घर वाले उसको देख के मुस्कुराते हैं और और, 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 दादी सा कहती है और देखो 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 मुन्नो कितना मस्ती करे। और तब दादी सा कहती है देखो देखो इसके गाल मुझ पर गए हैं, क्या नहीं है, मेरा गाल मुझ पर गया है। और तब बुआ कहती है इसकी ठुड्डी मुझ पर गई है। और तब, और तब चाचा कहते हैं इसके होठ मुझ पर गए हैं। और तब पापा कहते हैं इसकी आंख मुझ पर गए हैं। और तब मम्मी कहती है इसका तो पूरा चेहरा ही मुझ पर गया है। वही बच्चा बड़ा होता है, पच्चीस साल का, नगर में शैतानी करके आता है, किसी से छेड़खान करके आता है, चार लोग ओड़बा देने आते हैं और तब सारे घर वाले इकट्ठे होकर पूछते हैं पता नहीं और आमी केरे पर गया है। पूछे कि नहीं? पता नहीं हो। समझ में आई? छह महीने के हैं तो चेहरे से बलबूते चलेंगे, पर छब्बीस साल के हो गए तो बोलो बोलो बोलो। समझो, कल्पना करो, अभी यहां बाहर या कल सुबह या अभी एक गोरी गट्ट महिला आएगी, कहीं हो, और ऐसे नहीं आएगी, अस्सी लाख की गाड़ी में से निकल कर आएगी। किसकी गाड़ी में से? अस्सी लाख की गाड़ी में से निकल कर आएगी। गोरी गट्ट और डायमंड सेट पहना हुआ है और यूं बिल्कुल, और सत्तर हजार की साड़ी पहनी हुई है और निकल कर बाहर आई, बिल्कुल महारानी की तरह लग रही है। पर मुझे एक बात बताओ, उस अमीर महिला को देखकर क्या किसी के मन में आएगा कि मैं उसको तिखु तो आया ही नम? किसी के मन में आएगा? बोलो। पया हीनम करेमी वंदमी या इच्छामी खमासमणो वंद्यु। अरे भाई इतनी अमीर लुगाई है, हैं, पैसे वाली है, हैं, अस्सी लाख का तो डायमंड सेट पहना है, महंगी गाड़ी में निकल कर गोरी गट्ट है, तब भी किसी के मन में आएगा इच्छामी खमासमणो? वहीं एक ऐसी महिला आई जिसके पूरे शरीर पर एक ग्राम भी सोना और चांदी नहीं है, भगवान के उजले कपड़े पहने हुए हैं, हाथ में भगवान का ओगा लिया हुआ है, मुंहपत्ती हाथ में है या मुंह पर बंधी हुई है, और सामने आई, क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा? अक्कल आई कि अब और दूं?
जीवन में आदमी चेहरे से कभी महान नहीं होता है, आदमी जब भी महान होता है तो किससे? इसलिए आज की ये सीख ले जाओ, हम केवल चेहरे के बलबूते नहीं, चरित्र के बलबूते, अच्छे उजास भरे चरित्र के बलबूते चलेंगे। तू तो मीठो मीठो बोल थारो कहीं लागे, कहीं लागे जी थारो कहीं लागे, भाया मीठो मीठो बोल थारो कहीं लागे, कहीं लागे जी थारो कहीं लागे। संसार कोई रो घर नहीं, संसार कोई रो घर नहीं, कि कद निकले प्राण खबर नहीं। मीठो मीठो बोल थारो कहीं लागे, अरे कहीं लागे जी थारो कहीं लागे। संसार कोई रो घर नहीं, संसार कोई रो घर नहीं, कि कद निकले प्राण खबर नहीं। मीठो मीठो अरे मीठो मीठो अरे मीठो मीठो बोल थारो कहीं लागे, कहीं लागे जी थारो कहीं लागे, भाया मीठो मीठो बोल थारो कहीं लागे, कहीं लागे जी थारो कहीं लागे। अरे चार दिनारो जीणो है संसार, थारी मारी छोड़ करा सब प्यार। हिल मिल रे वो हंस खिल जीवो, हिल मिल रे वो हंस खिल जीवो, के संसार कोई रो घर नहीं, कद निकले प्राण खबर नहीं। मीठो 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 कहीं लागे, कहीं लागे जी थारू कहीं ला। क्या हुआ था, आज से पांच साल पहले हमारा जयपुर में चातुर्मास था। जयपुर में एसएमएस स्टेडियम है, तो स्टेडियम में हमारे प्रवचन थे, तरुण सागर जी और हमारा दोनों का साथ ही चौमास हुआ। तो वहां ये हमारा गीत बड़ा पॉपुलर हो गया, मीठो मीठो बोल थरो कहीं आ गए, Chandraprabhji महाराज का बनाया हुआ गीत ये, और पूरे शहर में पॉपुलर हो गया। प्रवचन माला पूरी हुई तो एक पैंसठ साल की माँ जी आई, कहने लगी बाप जी, मैं को बोलो मासा, अरे थाका प्रवचन तो माँ के घर में मुसीबत खड़ी कर दी। मैं घबराया और मैं क्या और वो फोकट में मिलियो, दो महीना गड़ो फाड़ियो और ऊपर से माँ जी कहे मुसीबत। मैं क्या मासा माँ का प्रवचन तो घर घर में कहीं बाप जी घर घर में प्रेम, मारे घर में मुसीबत खड़ी कर दी थाका प्रवचन। मैं क्या कहीं अरे बाप जी थे वो रोज भजन गाओ मीठो मीठो बोल, बींद ने थोड़ो सो कहीं टेढ़ो बोलो, बींद ने गावनी शुरू कर दे, मीठो मीठो बोल थारो कहीं लागे, अरे कहीं ला। ये मुसीबत अब चेन्नई में भी आने वाली है। चई लागे जी थारो कहीं लागे, संसार कोई रो घर नहीं, संसार कोई रो घर नहीं, कि कद निकले प्राण गबर नहीं। मीठो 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 मीठो, अरे मीठो मीठो बोल थारो कहीं लागे, कहीं लागे जी थारो कहीं लागे। तू तो मीठो मीठो बोल थारो कहीं लागे, कहीं लागे जी थारो कहीं लागे। चार दिनारो जीणो है संसार, थारी मारी छोड़ करा सब प्यार। चार दिनारो, चार दिनारो जीणो है संसार, थारी मारी छोड़ करा सब प्यार। हिल मिल रेवो हंस खिल जीवो, हिल मिल रेवो हंस खिल जीवो, के संसार कोई रो घर नहीं, कद निकले प्राण खबर नहीं। मीठो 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 बोल थारो कहीं लागे, कहीं लागे जी थारो कहीं लागे। बोलो मात पिता ने जानो थे भगवान, हुणरी सेवा है प्रभु रो सम्मान। सेवा करो आशीष लो, सेवा करो आशीष लो, के संसार कोई रो घर नहीं, कद निकले प्राण खबर नहीं। मीठो मीठो बोल थारो कहीं लागे, कहीं लागे जी थारो कहीं लागे। भाया मीठो मीठो बोल, भाया मीठो मीठो बोल, भाया मीठो मीठो बोल थारो कहीं लागे, कहीं लागे जी थारो कहीं लागे।